हेलो फ्रेंड, मैं kumar sourav Solar Academy में आपका स्वागत है। फ्रेंड, आज के Video में हम 4 kilowatt off grid solar system का Power Backup के बारे में जानने वाले हैं। जी हाँ, जो solar system होता है हम उसे लगा तो लेते हैं, लेकिन हमें ये नहीं पता होता कि वो solar system कितना Backup हमें देगा, मतलब कितने देर तक वो चलने वाला है। तो आज के Video में मैं बताऊंगा आपको कि कुछ लोड है हमारा, मान लो कि घर में कोई भी लोड है तो कितना लोड, चार पंखा, दो टीवी, ऐसा कोई भी एक लोड का हम एक टेबल बना लेंगे। उस टेबल पे हम जानेंगे कि कितना हमें Backup मिलने वाला, कितने देर तक चलने वाला। तो मैंने छः सात अलग अलग एक टेबल बना लिया अलग अलग घरों का। हो सकता है इसमें से आपका भी कोई घर हो, तो उस घर में से कितना Backup हमें मिलने वाला है, कितना पावर वो कंज्यूम करता है, तो सारा कुछ हम देखेंगे आज के Video में। तो चलिए फटाफट हम Video को स्टार्ट करते हैं। 4 kilowatt off grid solar system का जो है वो Power Backup के बारे में हम जानते हैं। तो 4 kilowatt off grid solar system से जो भी लोड आप चला सकते हो, कितना भी लोड होगा, तो वो लोड हम देखते हैं इस टेबल पे। जैसे कि हमने फर्स्ट टेबल बना लिया, इस टेबल पे हम देख पाएंगे कि जैसे कोई घर है, किसी का भी घर हो सकता है, इस घर में जो नाइन, यहाँ पे नौ बल्ब दिया हुआ एलईडी बल्ब है, किसी भी साइज का हो सकता है, हो सकता है कि वो दस वाट का हो या पंद्रह वाट का हो, पाँच वाट, ज़्यादा कुछ खास डिफरेंस नहीं है। तो हम मान लेते हैं कि नाइन एलईडी बल्ब लगा हुआ है। और उसके बाद यहाँ पे ट्यूबलाइट है, दो ट्यूबलाइट लगा हुआ है, चार पंखा लगा हुआ है, एक फ्रिज है और तीन टीवी है। तो किसी का भी घर ये हो सकता है, उस घर का जो पावर होगा, मतलब एक घंटे में कितना पावर कंज्यूम करता है, उसी को हम लोग लोड बोलते हैं। तो यहाँ पे लोड देख पाएंगे 1100 वाट का लोड बन गया। अब 1100 वाट का लोड है तो हम अगर लगातार चलाते हैं नॉन स्टॉप बिना रुके, अगर सभी लोड को एक साथ चलाएंगे तो 13 से 14 घंटे तक का हमें Backup मिल जाएगा। जी हाँ, 4 किलोवाट का अगर आप off-Grid solar system लगा के रखे हो तब आपको इतने घंटे का Backup मिलेगा, लगातार इतना लोड आप चला सकते हो। अगर आप मान लो कि बीच में कोई पंखा बंद कर रहे हो या फिर कोई टीवी बंद कर रहे हो या फिर कोई लाइट बंद कर रहे हो, तब ऐसा कोई बंद करके फिर चालू करो, ऐसे ऐसे करते ही होगे, हर कोई करता है लगातार, तो सब कुछ चलाता नहीं है। उस कंडीशन में क्या होगा, ये जो Backup टाइम है और ज़्यादा आपका बढ़ जाएगा। तो हमने जाना इस फर्स्ट लोड टेबल का। अगला चलते हैं हम लोग की कोई घर है जिसके घर में क्या है, 10 एलईडी बल्ब लगा हुआ है, 3 ट्यूब है, 5 पंखा है, एक फ्रिज और 3 टीवी लगा हुआ है। इतना सारा लोड हो सकता है, हो सकता है कोई एक दो चीज़ कम हो किसी के घर में, तो ज़्यादा खास डिफरेंस नहीं पड़ेगा। अगर मान लो बल्ब एक ज़्यादा भी हो गया या फिर एक कम भी हो गया तो कोई डिफरेंस नहीं पड़ेगा, या फिर एक जो ट्यूब लाइट है यहाँ पे 3 की जगह 4 हो गया तब भी कोई डिफरेंस नहीं आएगा, थोड़ा बहुत माइनर, उतना ज़्यादा कुछ खास फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये जो लोड बन जाएगा कितना बनेगा, 1300 वाट का लोड बन जाएगा। अब इतने लोड पे कितना देर Backup मिलेगा, तो Backup जो आपको 12 से 13 घंटे का Backup मिल सकता है। ये पूरा लगातार चलाओगे, मतलब ये सारा लोड को एक साथ चलाओगे तो 12 से 13 घंटे लगातार चलेंगे सारा लोड। इसमें से जैसे कि मान लो पंखा है तो आप 5 पंखा लगातार सारा पंखा 12-13 घंटे तो चलाओगे नहीं, कोई पंखा हो सकता है पाँच घंटे चल रहे हैं, कोई पंखा चार घंटे चल रहे हैं, कोई पंखा एक एक घंटे में नहीं चल रहा है। तो इस कंडीशन को देखते हुए ये जो है इसका Backup टाइम और ज़्यादा बढ़ जाएगा। मतलब हो सकता है ये पंद्रह घंटे अठारह घंटे तक ये Backup दे सकता है आपको 4 किलोवाट का off-Grid Solar System. जो अगला कोई लोड है कोई घर का, जैसे कि बारह एलईडी बल्ब लगा हुआ है और चार ट्यूबलाइट लगा है, चार पंखा है, दो कूलर है, एक फ्रिज है, तीन टीवी है, इतना सारा लोड ये इस घर में दिया गया है, जिसका कि पावर बनता है 1600 वाट। ये पावर जो होता है एक घंटे के लिए होता है, मतलब एक घंटे में इतना पावर कंज्यूम करेगा अगर सबको एक साथ चलाएंगे तब। तो इतना लोड बनेगा तो फिर वो कितना Backup देगा 4 किलोवाट का off-Grid Solar System. तो यहाँ पे देख पाएंगे 9 से 10 घंटे का Backup आपको मिल जाएगा। अब यहाँ पे मैंने 9 से 10 घंटे लिखा या 12 से 13 घंटे लिखा, मतलब इसका मतलब क्या है, कोई कोई एग्जैक्ट तो दे नहीं सकता ना, ऐसा कोई फिक्स तो है नहीं कि 9 घंटे लिखा हूँ तो एक्यूरेट 9 घंटे ही चलेंगे। तो हो सकता है कि 9 से साढ़े नौ घंटे या 10 घंटे भी दे सकते हैं या फिर 9 घंटे भी दे सकते हैं। वो डिपेंड करेगा कि आप जो है कितना बीच में कहीं बंद तो नहीं कर रहे हो या फिर पावर लॉसेस तो नहीं हो रहा है। तो वो सारा चीज़ देखते हुए ये, ये एवरेज टाइम दिया गया है, ठीक है। फिर आगे चलते हैं, अगला कोई लोड है, जैसे कोई घर का हो तो 12 एलईडी बल्ब लगा हुआ है, 6 पंखा लगा हुआ है, एक फ्रिज है, 2 टीवी है और एक वहाँ पे देख पा रहा हो वॉशिंग मशीन है। तो यहाँ वॉशिंग मशीन होने के बाद इसका जो पावर बनता है 1500 वाट बनता है। तो यहाँ हमने देखो यहाँ 1500 वाट लिखा, यहाँ पे देख पा रहे हो, लेकिन इसका Backup टाइम देख पा रहे हो आप 13 से 14 घंटा है, जबकि देखो इससे पावर यहाँ पे देखो सिर्फ 100 वाट कम है, है ना। तो लेकिन यहाँ Backup टाइम बहुत ज़्यादा है, ते-, बारह, तेरह से 14 घंटे, जो कि यहाँ पे देख पा रहे हो कितना इसके बराबर है, 1100 वाट के बराबर। यहाँ पे देखो 1100 वाट है, Backup टाइम इतना मिल रहा है, यहाँ 1500 होने के बाद इतना मिल रहा है, ऐसा क्यों? तो ऐसा मिल रहा, ऐसा हो रहा है सिर्फ एक वजह, और इसका वजह ये है वॉशिंग मशीन। जी हाँ, वॉशिंग मशीन क्या है कि हम लगातार तो 13 घंटे चलाएंगे नहीं ना, कभी भी किसी के घर में भी नहीं चलता होगा, हार्डली 1 घंटे 1.5 घंटे चलते होंगे या 2 घंटे मान लो चल-, चलते होंगे। टाइम कम हुआ इस वजह से यहाँ पे Backup टाइम यहाँ पे ये बढ़ गया है, ठीक है। अगला चलते हैं, अगला जो यहाँ पे हम देख पाएंगे मैंने बी एच के के अकॉर्डिंग बनाया है। जी हाँ, मैं इससे पहले अगर आप Video नहीं देखे हो कि हम 1 किलोवाट का, 2 किलोवाट का, 3 किलोवाट का off-Grid Solar System का power backup के बारे में बताए हैं सबका सेपरेट सेपरेट Video में कि 1 किलोवाट का क्या होता है, 2 किलोवाट का क्या होता है, और सब में हमने क्या कर रहे हैं कि तीन लास्ट जो 3 पॉइंट होता है ना, तो उस 3 पॉइंट पे हम बी एच के के अकॉर्डिंग एक, अ, लोड कैलकुलेशन करते हैं। जैसे कि यहाँ पे देख पाओगे टू बी एच के का दिया है, फिर थ्री, थ्री बी एच के होगा, फिर फोर बी एच के होगा, इस तरह का हम एक कैलकुलेशन करके करते हैं, क्योंकि बहुत, अ, लोग का ही होता है कि बी एच के का ऐसा कुछ फ्लैट होता है तो उसमें कितना सारा इक्विपमेंट होगा, कितने गैजेट्स हैं, इलेक्ट्रिकल गैजेट हैं, तो वो सारा हम कैलकुलेशन करने के बाद ये एक चार्ट तैयार किए हुए हैं, ठीक है। तो चलते हैं हम यहाँ पे देख पाएंगे कि जो टू बी एच के का किसी का फ्लैट है, किसी का भी हो सकता है, इसमें से आपका भी हो सकता है। तो यहाँ पे देख पाएंगे 9, यहाँ पे 9 बल्ब लगा हुआ है, एलईडी बल्ब, 3 ट्यूबलाइट है, 3 पंखा है, 2 टीवी है, 1 टन का एसी है।
जी हाँ, यहाँ पे हम हमने एसी को भी इंक्लूड कर दिया है। एसी है एक टन, एक टन का और एक फ्रिज है। तो इतना सारा लोड है और इस लोड का जो पावर बनता है यहाँ पे देख पाएंगे बाईस सौ वाट बन जाता है। अब बाईस सौ वाट है तो इसका जो power backup मिलेगा छः से सात घंटे का आपको power backup मिल जाएगा। तो जाहिर सी बात है लोड हाई है, यहाँ पे देख पाओगे इसका डबल है यहाँ पे, तो इसका आधा तो घंटा तो होगा ही ना इसका, जैसे बारह तेरह से चौदह घंटा है तो यहाँ पे छः से सात घंटे का आपको पावर यहाँ पे मिलेगा, Backup मिलेगा इतना लोड होने के साथ, सब कुछ अगर लगातार चलाते हो तब। आगे चलते हैं हम थ्री बी एच के का फ्लैट देखते हैं, जिसमें कि यहाँ पे देख पाएंगे ग्यारह एल ई डी बल्ब लगा हुआ है, चार ट्यूबलाइट लगा है, चार पंखा लगा है, तीन टीवी है, एक टन का एसी है और एक फ्रिज है। इतना सारा हमने लोड दे दिया है, ठीक है। अब ये लोड का कितना पावर बनता है तो यहाँ पे हम पा-, देख पाएंगे जो पावर बनता है चौबीस सौ वाट बनता है। अब ये चौबीस सौ वाट है, इतना लोड पे हम Backup हमें कितना देगा, मतलब कितने देर तक ये चल सकता है, तो देख पाएंगे छः घंटे के आसपास ये चलेगा। एग्जैक्ट छः घंटे नहीं है, मैं लिख दिया हूँ छः घंटे, लेकिन छः घंटे के आसपास चल सकता है। हो सकता है एक्यूरेट चल छः घंटे चले या फिर साढ़े पाँच घंटे चले या फिर साढ़े छः घंटे चले, वो डिपेंड कर सकता है कि आपका जो लोड है वो किस कितने पावर का। जैसे कि कोई पंखा होता है कि साठ वाट लेता है, कोई पंखा होता है कि सत्तर वाट लेता है, वो कंपनी पे डिपेंड करता है। बहुत सारे कंपनी का पंखा साठ वाट लेता है, बहुत सारे कंपनी का पंखा सत्तर वाट लेता है, तो ये डिपेंड करता है। बहुत सारे कंपनी का टीवी जो होता है वो इक्कीस इंच का किसी का टीवी होगा, किसी का चौबीस इंच का होगा। तो यहाँ पे मैंने ऐसा तो नंबर लिखा नहीं कि हाँ इक्कीस इंच का ही टीवी है या चौबीस इंच का टीवी है, तो एक एवरेज हम कैलकुलेशन कर रहे हैं, इसी वजह, वजह से यहाँ पे सब कुछ एवरेज दिया गया है। आगे चलते हैं फोर्थ जो देखते हैं लास्ट वन कि फोर बी एच के का किसी का फ्लैट है। यहाँ पे देख पाएंगे कि बारह एल ई डी बल्ब है, पाँच यहाँ पे ट्यूबलाइट है, पाँच पंखा है, चार, चार टीवी है, एक टन का एसी है, एक फ्रिज है, इतना सारा लोड है। तो इसका कितना पावर बनता है, तो पावर यहाँ पे देख पाएंगे छब्बीस सौ वाट इसका पावर बन जाता है एक घंटे का। अगर सारा कुछ एक साथ चलाते हैं तो हमें पाँच से छः घंटे का Backup मिल जाएगा। जी हाँ, इतना सारा चीज़ आप एक साथ चलाओगे, पाँच पंखा, पाँच ट्यूबलाइट और फिर देखो बारह एलईडी बल्ब, चार टीवी, एक टन का एसी और एक फ्रिज, इतना सारा लोड है। तो इस वजह से यहाँ पे power backup जो है वो कम मिल रहा है। अगर आप क्या करो, यहाँ पे देख पाओगे कि जैसे कि चलो आपका फ्रिज तो हमेशा चलेगा, चलो ठीक है, एसी भी चला सकते हो आप पाँच घंटे रात के समय, लेकिन चार टीवी तो चलेगा नहीं लगातार आप, ठीक है। फिर यहाँ पे पंखा भी बंद करोगे, फिर ट्यूबलाइट भी बंद करोगे, तो इस वजह से यहाँ Backup जो आपका और ज़्यादा बढ़ सकता है, क्योंकि सारा लोड आप एक साथ चलाओगे नहीं, कोई भी नहीं चलाता है। तो आज हमने जाना four kilowatt off grid solar system का power backup, वो भी अलग-अलग लोड पे, मतलब अलग-अलग घरों का लोड हो सकता है, उस लोड पे कितना Backup हमें मिलेगा, कितने पावर का। अगर आपका अभी कुछ ऐसा लोड है जो कि मैंने अब तक में अपलोड नहीं किया है, अब तक में मैंने नहीं दिया, चाहे वो 4 किलोवाट का हो, 3 किलोवाट का हो, 2 किलोवाट का हो, अगर आपको नहीं लग रहा है कि इसमें से आपका कोई लोड है, मैं अगर आप ये 4 किलोवाट का Video देख लीजिए, 3 किलोवाट का नहीं देखे तो वो देख लेना, 2 किलोवाट 1 किलोवाट का power backup का देख लेना।
तब भी आपको अगर नहीं मिले तो आप कमेंट कर सकते हो कि क्या-क्या आपका लोड है, उस लोड पे कितना power backup मिलेगा, कितने देर चलेगा, मैं सारा कैलकुलेशन करके आपको दे दूंगा, ठीक है। तो फिलहाल हम देखें 4 किलोवाट का off-Grid Solar System का power backup के बारे में जाने हमने। मिलते हैं अगले Video में कोई नए Topic के साथ, तब तक के लिए टेक केयर।